नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Gaurav Junction में। दोस्तों, आप जानते हैं लगातार Apprentice Portal पर जो जो आप लोगों की समस्याएँ आती रही है, मैंने आप लोगों को समाधान दिया है। अब फिर से मेरे पास लगातार आप लोगों की समस्याएँ आ रही है। इस समस्या का समाधान क्या है वही मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। जैसे कि मैंने आपको बोला हुआ है कि इस चैनल पे आप लोगों को अप्रेंटिस से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन ही ज़्यादा मिलेगी, आप लोगों की समस्या का समाधान करेंगे तो वो मैं करने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। अब बहुत सारे बच्चे हैं जिनका Apprentice Portal पे लॉगिन नहीं हो पा रहा, जिनका डीबीटी वेरीफाई नहीं हो पा रहा, जिनका जो पैसा था डिपार्टमेंट की तरफ से नहीं मिल पा रहा, जिनकी प्रोफाइल ठीक तरीके से कंप्लीट नहीं हो पा रही है, जिनको लॉगिन करने पर मतलब उन्होंने नंबर खो दिया है, ओटीपी नहीं आ पा रहा उस पर, या फिर जब लॉगिन करते हैं तो अलग-अलग प्रकार के आप लोगों को यहाँ पर दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। अब इनका समाधान क्या है? इनका एक ही समाधान है कि आप लोगों को करना पड़ेगा एक टेक्निकल सपोर्ट पे टिकट क्रिएट। अगर आप यह नहीं करोगे तो भूल जाइए कि आप लोगों की समस्या का समाधान हो सकता है। हालाँकि मैंने इसकी जानकारी आप लोगों को पहले ही दे दी है, लेकिन जब लगातार इस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं तो इसका मतलब यह है कि आपने पीछे की इन्फॉर्मेशन नहीं देखी थी। कैसे आप लोग इसे कर सकते हैं, टिकट को क्रिएट कर सकते हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप बोलोगे तो मैं एक साइबर कैफ़े से कांटेक्ट करके आप लोगों के लिए एक छोटे से अमाउंट पे ये चीज़ इनिशिएट कर दूंगा कि आपको अपनी तरफ से जो है चीज़ें इनिशिएट ना करने पड़े और मेरी साइड से चीज़ें आप लोगों के लिए हो जाए, जैसे मैं पहले करता था। अब टिकट क्रिएट करने के लिए लिंक वैसे मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, हालांकि आप Apprentice Portal पर डायरेक्टली भी जा सकते हैं। ये इनके कॉन्टैक्ट नंबर है, लेकिन इससे कुछ फ़ायदा नहीं हो रहा, कॉल ये पिक नहीं कर रहे। इनकी मीटिंग मैंने अटेंड करी थी। मीटिंग के बाद जो समस्या का समाधान मुझे मिला वो यही कि उन्होंने बोला कि बच्चों से बोलिए आपकी टिकट को क्रिएट करवाएंगे। तो यहाँ पर टेक्निकल सपोर्ट पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप लोग पहुँचेंगे ऐसे पेज पर। बहुत सारे बच्चों ने यहाँ पे लॉगिन भी कर लिया होगा, लेकिन कुछ बच्चे होंगे जिन्होंने कभी भी इस पर आके अपने अपने आप को लॉगिन करके नहीं देखा होगा। एक चीज़ और, यहाँ पर वही बच्चे आए जिनको समस्या है, ऐसे बच्चे ना आए जिनका सब कुछ ठीक है, जिनका सर्टिफिकेट भी आ गया, मार्कशीट भी आ गया, सब कुछ आ गया। ऐसे बच्चे ना जिनका सर्टिफिकेट आ रहा ना मार्कशीट आ रहा है, किसी भी प्रकार की दिक्कत है अप्रेंटिस से रिलेटेड पोर्टल पे, तो आप लोगों को करना है साइन अप पे आना है। जैसे ही साइन अप पे आप लोग क्लिक करोगे, साइन अप पे क्लिक करते ही आप लोगों से नाम, ईमेल आईडी और आपका कैप्चा मांग के यहाँ पर जो है साइन अप आप करेंगे।
जब आप ये कर लेंगे तो अंदर की साइड पे आप लोगों को आपकी टिकट में जो चीज़ आपको मेंशन करनी है, एग्जाम्पल के तौर पे आपका अप्रेंटिस का सर्टिफिकेट आपको अभी तक नहीं मिला, या मार्कशीट अगर मिलती थी तो मार्कशीट आपको नहीं मिली, ए I T T का एडमिट कार्ड आना था वो आपका नहीं आया, या किसी भी प्रकार की अप्रेंटिस से जुड़ी आपकी समस्या है, इस्टेब्लिशमेंट आप लोगों की पूरी मदद नहीं कर रहा, तो ये सारी चीज़ें आप लोग जो है यहाँ पे अपनी कंसर्न को रेस कर सकते हैं। इनका सात दिन का मैक्सिमम का टाइम होता है कि सात दिन में आप लोगों की समस्या का समाधान कर सके, ठीक है, ये इनका टाइम पीरियड होता है। अब एक चीज़ और, अगर सात दिन में आप लोगों को रिप्लाई नहीं आता तो इनकी एक मीटिंग होती है एक ट्यूसडे को और एक आप लोगों की होती है यहाँ पर थर्सडे को तीन बजे। अभी भी I think वो मीटिंग आप लोगों के लिए चालू है, आप चाहे तो उसे ज्वाइन करके, हाँ ओपन सेशन आप देख सकते हैं यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर से आपको एक लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके आप इनकी एक मीटिंग ज्वाइन कर सकते हैं। अगर सात दिन के अंदर आपकी समस्या का समाधान नहीं मिलता तो इस मीटिंग में अपनी टिकट आईडी इनको शेयर करो, और टिकट आईडी जब आप शेयर कर दोगे तो आप लोगों को ऑन the spot ये गाइड कर देंगे। तो ये जो चीज़ थी ये बताना बहुत ज़रूरी थी आप लोगों को, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिनकी समस्या का समाधान अभी तक नहीं हुआ है और वो अभी तक जो है चीज़ों से लड़ रहे हैं, उनको पूरा सपोर्ट नहीं मिल पा रहा है, ठीक है। तो मेरी तरफ से इतना ही था। लिंक आप लोग डायरेक्टली Apprentice Portal पे चले जाना, आप लोगों को जो है पता चल जाएगा। बाकी मेरी साइड से इतनी ही जानकारी थी, आशा करता हूँ आप लोगों को जानकारी मिल गई होगी। फिर भी कोई समस्या रहती है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मेंशन कर देना, पूरी कोशिश रहेगी कि आपकी समस्या का समाधान कैसे न कैसे निकाल सकूँ। धन्यवाद।